गुच मॉर्णिंग इंडिया दोस्तो नमस्कार दोस्तो आज की मेरी कहानी बहुत ही क्यूट सी कहानी है यह आपको जरूर पसंद आएगी तो चलिए हम सुनाते हैं आपको कहानी आप अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब क करने के बाद वीडियो के नोटिफिकेशन में जाकर और नोटिफिकेशन आउन करना दिल्कुल न भूले इससे हमारे चानल की सभी कहानिया आप तक सबसे पहले पहुचेगी दोस्तों अगर मेरे वर्टसप नमबर चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा चेक करो अब चलो कहां निशनाती है मेरा नाम रूपा है और यह बात मेरे जिन्दे की एक सची दासना है तो इसलिए मेरी पोस्टरिंग भी लाइबरी में होगी अब भले ही आपको यह थोड़ी पोरिंग लगे लेकिन मुझे बुक्स से बहुत त्यार था मुझे बुक्स पढ़न हाल ही में दूसरे लाइबरी में तबादला हो गया वहां एक सक्स था जो रोजाना लाइबरी आता था और बुक्स पढ़ता था ऐसे ही जब से मैं अन्मिशन ली थी मतलों जब से मिया वहां तबादला हुआ था मैं उसे एक तिन में उसके पास आकर कुछ बुक्स ले रहे और चाई के साथ मैंने का हाँ के बागल में बैठ जाऊं तो उसने का बैठ जाईए फिर उसने बातचीत होने लगी बातचीत में बता चला कि वा ऐसादी سुदा सक्स था उसके पतनी अकसत भीमार रहती है उसकी पतनी का iलाज चल रहरा है और उसके छोटी सी बेटी है उसके बाद से रोजाना उससे मेरी बातचीत होने लगी उसने मुझे बताए कि लाइवेरी में रहे कर उसे पढ़ाई करना अच्छा लगता है उसका जो ओफिस का काम है वो भी यहां से हो जाता है कुछ घर से उसकी पत्नी बिमार रहती है इसलिए आजकल वो ओफिस नहीं जाता था रही बेड़ी आ जाता है उससे बादचीत करना मुझे बहुत अच्छा लगने लगा पता नहीं कोई सक्स मेरे जैसा मिला था उसके दिल में बहुत दर था वो अपने पत्नी से प्यार करता था लेकिन उसकी पत्नी को के अंसर था और वो जाता दिन नहीं बचने वाली थी और कुछ हुआ भी एक दिन करी दस दिन तक वो नहीं आया दस दिन बाद पता चला कि उसके पत्मी की मौत हो चुकी है वो बिचारा बहुत उदास था मैंने उसे कहा कुछ नहीं जिंदकी है करती जाएगी उसके एक छोटी सी बेटी थी कभी कभी वो उसे भी साथ लाने लगा क्योंकि उसे अकेले घर पे कैसे छोड़ किया था उसने मुझे बताया साधी के एक साल तक तो सब कुछ सही रहा उसके बाद एक दिन उसकी पत्नी के अचानक तपियत खराब हुई और पर पता चला कि उसे कैंसर है उसके बाद उसके सिंदगी बदल गई वो अपने पत्नी को बचाना चाहता था इसके लिए सब प्रयास किया लेकिन फिर भी वो से बचाने ही पाए ये बोलते बोलते वो रोने लगा मैंने उसे चुप कराया और मुझे उसके साथ टाइम स्पेंट करने लेगी वो एक ऐसा इनसान था जो दुनिया में साथ बहुत कम है धीरे धीरे बातचीत करती उसकी बेटी मेरे साथ खेल थी और मुझे उससे प्यार हो गया एक दिन मैंने उसे साथी के लिए कहा उसने कहा कैसे तो मैंने कहा मैं तुम पसंद करती है तुम जैसे हो तुमारी बेटी को भी एक मा अच्छे लगने लगते हैं, उसे वगी किताबों से प्यार है और मुझे भी, और इसी किताबों से प्यार से में वेनियु से मुलाकात ही, और आज देखो, मैं उसकी जीवन संगिरी हो। दोस्तों यह चोटी सी कहानी तो यहां खतम हो गए है क्यूट सी कहानी थोड़ी इमोसनल भी जैसे मैंने आपको कहा था तो अगर आपको यह कहानी पसंद आई तो वीडियो को लाइक चरूर करें चैनल पर पहली बार आए हैं आप तो चैनल को सब्सक्राइब करें मेरा